Buddha insight में आपका स्वागत है। कहानी में आगे बढ़ने से पहले गहरी सांस लें और बुद्ध कमेंट करना न भूलें। यह एक छोटी क्रिया की तरह लग सकता है, लेकिन यह आपको आंतरिक शांति और शक्ति देने में मदद करता है। हिमालय की हरी भरी घाटियों में बसे एक छोटे से गांव में Sagar नाम का एक गरीब मछुआरा रहता था। Sagar अपने साधारण जीवन से संतुष्ट था, अपने दिन पास की नदी में मछली पकड़ने और स्थानीय बाजार में उन्हें बेच के अपना गुजारा करता था। एक दिन नदी में अपना जाल डालते समय Sagar ने कुछ असामान्य पकड़ा। यह एक सुंदर सुनहरी मछली थी जो धूप में झिलमिलाती थी। मछली ने Sagar से बात की, उसे जाने देने की विनती की और बदले में उसे तीन इच्छाएं देने का वादा किया। Sagar प्रस्ताव से ललचाया और अपनी इच्छा पूरी करने का फैसला किया। वह गांव में एक बड़े घर, बहुत सारा धन और शक्ति की कामना किया। सुनहरी मछली ने उसकी इच्छा पूरी कर दी और Sagar का जीवन रातों रात बदल गया। वह एक भव्य हवेली में चला गया, गांव का सबसे धनी व्यक्ति बन गया और ग्रामीणों पर उसका बहुत प्रभाव चलने लगा। लेकिन अपनी नई दौलत और ताकत के बावजूद Sagar ने खुद को खाली और असंतुष्ट महसूस किया। वह लालची हो गया और अधिक धन जमा करना शुरू कर दिया, मछुआरे के रूप में अपने कर्तव्यों की उपेक्षा की। उनका कभी संतुष्ट हृदय अब लालच और भौतिकवादी इच्छाओं से भर गया था। एक दिन सुनहरी मछली फिर से Sagar के सामने प्रकट हुई और उससे पूछा कि क्या वह वास्तव में खुश है। Sagar ने महसूस किया कि वह जीवन की साधारण खुशियों से दूर हो गया है और अपनी इच्छाओं से भस्म हो गया है। उसने सुनहरी मछली के सामने कबूल किया कि वह खुश नहीं था और उसका मार्गदर्शन मांगा। सुनहरी मछली ने Sagar को अपनी भौतिकवादी इच्छाओं को त्यागने और सादगी और संतोष के जीवन में लौटने की सलाह दी। Sagar ने आंतरिक खुशी के मूल्य को महसूस किया और अपनी संपत्ति और शक्ति को त्यागने का फैसला किया। उन्होंने अपना धन ग्रामीणों को दान कर दिया, नदी के किनारे अपनी विनम्र मछली पकड़ने की झोपड़ी में लौट आए और अपने साधारण जीवन को फिर से शुरू कर दिया। जैसे जैसे समय बीतता गया, Sagar ने अपने साधारण जीवन में शांति और संतोष पाया। उन्होंने ग्रामीणों की कंपनी का आनंद लिया और मछली पकड़ने के सरल कार्य में खुशी पाई। उन्होंने इच्छाओं को जाने देने और अपने भीतर संतोष पाने का महत्व सीखा था। यह कहानी संतोष के महत्व, इच्छाओं को त्यागने और अपने भीतर सच्ची खुशी खोजने पर बुद्ध की कालातीत शिक्षाओं को बताती है। यह भौतिकवादी धन की क्षणभंगुर प्रकृति और सादगी, करुणा और आंतरिक संतोष के मूल्य पर जोर देती है। यह आकर्षक कहानी भौतिकवादी इच्छाओं पर आंतरिक खुशी को प्राथमिकता देने और एक ऐसा जीवन जीने के लिए एक अनुस्मारक के रूप में कार्य करती है जो करुणा, संतोष और जाने देने के सिद्धांतों के अनुरूप है।
ऐसी ही और मोटिवेशनल कहानियों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।